हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Sandeep Kumar Gour और स्वागत है आपका मेरे चैनल में, जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं c-language पर। दोस्तों, आज की वीडियो हम डिस्कस करने वाले हैं डेटा टाइप पर। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं डेटा टाइप पर, ठीक है। तो डेटा टाइप का मतलब क्या होता है, जैसे कि नाम से यहाँ समझ में आ रहा है डेटा का टाइप, मीन्स ऐसा कंसेप्ट जहाँ पर हम डेटा का यदि टाइप बता सकें तो उसको हम क्या बोलते हैं, डेटा टाइप बोलते हैं। डेटा टाइप क्या होते हैं, कुछ रिजर्व वर्ड होते हैं जिनका यूज़ हम यहाँ पर करने वाले हैं। इससे पहले हमने एक वीडियो देखा था जिसमें हमने सारे कीवर्ड्स पर काम किया था। तो कीवर्ड्स हमने देखे थे, उसमें 32 कीवर्ड्स होते हैं और कुछ कीवर्ड्स उसमें से डेटा टाइप के लिए रिजर्व हैं, ठीक है। तो उन्हीं पर आज हम डिस्कस करने वाले हैं। डेटा टाइप की ज़रूरत कब पड़ती है, जैसे कि मान लीजिए आपको कोई भी सी का प्रोग्राम बनाना है या कोई भी प्रॉब्लम आप सॉल्व कर रहे हैं जिसको आप प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की मदद से सॉल्व करना चाहते हैं, तो वहाँ पर क्या होता है, कुछ वैल्यूज़ पर आप काम करोगे। यदि वैल्यूज़ पर हम काम करते हैं तो उनका कुछ ना कुछ टाइप होता है। जैसे कि मान लीजिए कि आप किसी स्टूडेंट की या किसी भी पर्सन की एज के बारे में बात कर रहे हैं, तो मान लीजिए उसने उसकी एज बताई है 22, तो इस वैल्यू को यदि आप ध्यान से देखें तो ये क्या है, एक पूर्णांक संख्या है, ठीक है। इसको c-language में इंटीजर या फिर इंग्लिश में हम इंटीजर वैल्यू भी कह सकते हैं, ठीक है। तो ये एक पूर्णांक संख्या है। इसी तरह मान लीजिए किसी का हम वेट बताते हैं, तो वेट मान लीजिए हमने कुछ इस तरह से बताया है 58.5, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि हम पॉइंट का यूज़ कर रहे हैं, मीन्स डेसिमल प्लेसेस का यूज़ कर रहे हैं, तो ये कौन सी वैल्यू हो जाती है, रियल वैल्यू हो जाती है। इसी तरह मान लीजिए मैंने पूछा कि आप कौन से सेक्शन में हैं, मीन्स आप किसी क्लास में स्टडी कर रहे हैं और एक क्लास में अलग-अलग सेक्शंस में हो, डिवाइड होती है, ठीक है। तो मान लीजिए आपने बताया कि आप ए सेक्शन में हैं, तो ये एक क्या है, सिंगल कैरेक्टर है, ठीक। इसी तरह यदि आपका नाम पूछा जाए तब आपने नाम बताया, जैसे मान लीजिए मेरा नाम है संदीप, तो यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, एक से ज़्यादा कैरेक्टर है। तो यहाँ पर यदि आप देखें तो अलग-अलग प्रकार की वैल्यूज़ पर आप काम करते हैं, इन्हीं वैल्यूज़ को डेटा कहा जाता है, ठीक है। और यदि हम इनका टाइप बताएं या ऐसे कंसेप्ट या ऐसे कीवर्ड हों जिनके, जिनकी मदद से हम इनका क्या कर सकें, टाइप डिफाइन कर सकें, तो वह क्या कहलाते हैं, डेटा टाइप कहलाते हैं, ठीक है। तो आज की वीडियो हम इसी पर डिस्कस करने वाले हैं। जैसे data type determines the type of a data a variable will hold. जो डेटा टाइप होते हैं वो क्या करता है, डेटा का टाइप डिटरमाइन करता है और इन डेटा को कौन होल्ड करता है, वेरिएबल होल्ड करता है। देखिए दोस्तों, डेटा टाइप के साथ साथ थोड़ा सा नॉलेज वेरिएबल का और कांस्टेंट का होना चाहिए। तीन टॉपिक है जो एक दूसरे से रिलेटेड होते हैं, लेकिन किसी न किसी टॉपिक को हमको पहले पढ़ना रहता है। तो आज हम पढ़ रहे हैं डेटा टाइप, इसके बाद हम डिस्कस करेंगे वेरिएबल पर और कांस्टेंट पर। वेरिएबल क्या होते हैं, किसी भी वैल्यू को होल्ड करने के लिए टेम्परेरी लोकेशंस होती हैं, ठीक है। तो उनको हम क्या बोलते हैं, वेरिएबल।
तो यहाँ पर क्या होता है कि वेरिएबल जिन वैल्यू को होल्ड करता है या जिन डेटा को होल्ड करता है, उन डेटा का टाइप बताने के लिए डेटा टाइप का यूज़ किया जाता है। The type of a variable determines how much space it occupies in storage. ठीक है, साथ ही साथ यदि वेरिएबल का कोई टाइप है, मीन्स जिस डेटा टाइप का हम यूज़ कर रहे हैं उसकी मदद से क्या बताया जाता है कि वह मेमोरी में कितना स्पेस ऑक्यूपाई करेगा। ठीक है, तो दो चीज़ें हो गई, पहला क्या बताता है उसका टाइप, और दूसरा क्या बताता है कि मेमोरी में वो कितना स्पेस ऑक्यूपाई करेगा। And how the bit pattern stored is interpreted, और उसका बिट पैटर्न क्या होगा। ठीक, data type तो इनको तीन प्रकार से कैटेगराइज किया गया है। फर्स्ट होता है प्राइमरी। प्राइमरी को ही हम यहाँ पे फंडामेंटल भी बोलते हैं, फंडामेंटल data type या primary data type. सेकंड होता है derived data type, और थर्ड होता है user defined data type. ठीक है, तीन प्रकार के डेटा टाइप हैं, प्राइमरी या फिर फंडामेंटल, सेकंड है ड्राइव्ड और थर्ड है यूजर डिफाइंड। ठीक है, प्राइमरी में कौन-कौन से आते हैं? प्राइमरी में आता है आपके पास int for integer value, second है character for character value, third है फ्लोट फॉर रियल वैल्यू, और इसके बाद है डबल। डबल में भी रियल वैल्यू ही स्टोर की जाती है, लेकिन इसका जो साइज होता है वो फ्लोट से ज़्यादा होता है। और एक और होता है वॉइड, है ना। तो ये जो ऊपर के चार आपको डेटा टाइप दिख रहे हैं ये वैल्यूज़ पर काम करते हैं, और वॉइड जो होता है वो फंक्शंस पे काम करता है, इसलिए इसका यूज़ अलग से हम करते हैं। जैसे मान लीजिए इससे पहले हमने एक वीडियो देखा था जिसमें मेन फंक्शन पे हमने डिस्कस किया हुआ था, तो मेन के आगे हमने वॉइड लगाया था, है ना। ड्राइव में कौन-कौन से आते हैं? ड्राइव में आता है सबसे पहले एरे, पॉइंटर, स्ट्रक्चर और यूनियन। यूज़र डिफाइंड में आता है टाइप डेफ और इन्यूमरेटेड। इसके लिए हम यहाँ पे इनम कीवर्ड का यूज़ करते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये जो आपको दो कैटेगरी दिख रही है, ड्राइव data type और user defined data type, इनमें जितने भी आपको यहाँ पे टॉपिक दिख रहे हैं ये अलग-अलग चैप्टर्स हैं जिनको हम बाद में अलग-अलग वीडियोस में डिस्कस करेंगे। आज की वीडियो हम डिस्कस करने वाले हैं primary data type पर, जिसमें हम देखेंगे इंटीजर, कैरेक्टर, फ्लोट और डबल। ठीक है, अब यहाँ पे क्या होता है, जो डेटा टाइप हैं इनके ऊपर दो तरह के क्वालिफायर भी आप अप्लाई कर सकते हो, है ना।
इनको क्वालिफायर भी बोलते हैं या फिर मॉडिफायर भी बोल सकते हो। पहला जो होता है वो है size qualifier. Size qualifier का मतलब होता है ये जो डेटा टाइप होते हैं मेमोरी में कुछ ना कुछ साइज या फिर स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं, जैसा अभी हमने थ्योरी में देखा। तो इनका जो स्पेस होता है, जो इनका पर्टिकुलर साइज है, उस साइज को यदि आप कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो आपके पास दो size qualifier है। पहला होता है शॉर्ट, जो कि साइज को कम करता है, और एक है लॉन्ग, जो साइज को बढ़ाता है। और सेकंड जो क्वालिफायर है वह है sign qualifier. Sign qualifier का मतलब होता है ये जो डेटा होते हैं, यदि आप इन डेटा टाइप का यूज़ करते हो तो वेरिएबल में नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों तरह की वैल्यू को आप स्टोर कर सकते हो। लेकिन यदि आप यहाँ पे अनसाइंड sign qualifier का यूज़ करते हैं तब वहाँ पे सिर्फ पॉजिटिव वैल्यू आती है, और यदि आप साइंड क्वालिफायर का यूज़ करते हो तब वहाँ पे नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों वैल्यूज़ आ सकती हैं। तो अभी देखते हैं primary data type. अब आपको यहाँ पर एक टेबल दिख रही है। इस टेबल में सबसे पहले वाले कॉलम में हमने पूरे टाइप लिखे हुए हैं जो डेटा टाइप है हमारे पास। देखिए बेसिक कौन कौन से हैं, कैरेक्टर है, इंट है, फिर यहाँ पे फ्लोट है और डबल है। ठीक है, सामने उनका साइज लिखा हुआ है, साइज बिट्स में लिखा हुआ है और ये 16 बिट मशीन के ऊपर डिपेंडेंट है और सामने उसकी रेंज लिखी हुई है। ठीक है, कैरेक्टर के ऊपर हमने sign qualifier यूज़ किया है तो साइन कैरेक्टर का यूज़ किया है। फिर इसी तरह इंट के ऊपर अलग-अलग कॉम्बिनेशन यहाँ पे दिख रहे हैं आपको, अनसाइंड भी है, शॉर्ट भी है, साइंड और शॉर्ट भी है, अनसाइंड शॉर्ट है, फिर लॉन्ग है, साइंड लॉन्ग है और अनसाइंड लॉन्ग है। ठीक है, फ्लोट है, फ्लोट के बाद डबल है और डबल के ऊपर लॉन्ग डबल है। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे मान लीजिए इंट का हम देखते हैं तो इंट का जो साइज है वो कितना है, 16 बिट है। 16 बिट मतलब 2 बाइट का है। ठीक है, यदि हम यहाँ पे short int का यूज़ करते हैं तो देखिए यहाँ 16 था, यहाँ पे क्या हो गया, 8 बिट हो गया। यदि हम long int का यूज़ करते हैं तो 16 से डबल हो गया क्या, 32 हो गया। ठीक है, तो ये इनके जो क्वालिफायर है इनके बेस पर हम साइज और साइन दोनों को चेंज कर सकते हैं। जैसे यदि यहाँ पे इंट है तो इंट में देखिए आप नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों वैल्यू का रेंज बताया गया है, लेकिन यदि unsigned int है तब यहाँ पे सिर्फ क्या है, पॉजिटिव वैल्यू है। ठीक है, तो अब इस टेबल को समझने के लिए हम थोड़ा अलग से डिस्कस करते हैं। इस टेबल को आप पहले पूरा नोट डाउन कर लीजिए और फिर मैं जो समझाने वाला हूँ उसको आप ध्यान से समझिए, तो आपकी पूरी टेबल क्लियर हो जाएगी। सबसे पहले तो जो हमारे पास बेसिक डेटा टाइप होते हैं कौन कौन से होते हैं, इंटीजर होता है, कैरेक्टर होता है और फ्लोट होता है। ठीक है, फ्लोट के ही इक्विवेलेंट डबल होता है, बस उसमें साइज का फ़र्क होता है। तो इंटीजर हम कब यूज़ करेंगे, जब हमारे पास इंटीजर वैल्यू रहे। ठीक है, जब हमारे पास इंटीजर वैल्यू रहे। फॉर एग्जांपल ट्वेंटी फाइव है, वन थाउजेंड है, है ना, माइनस वन फिफ्टी है, तो ये सब क्या है, इंटीजर वैल्यू है। कैरेक्टर का हम तब यूज़ करते हैं जब हमारे पास सिंगल कैरेक्टर वैल्यूज़ होती हैं, जैसे मान लीजिए स्मॉल ए है या फिर स्मॉल जेड है। फ्लोट का हम यूज़ तब करेंगे जब हमारे पास रियल वैल्यूज़ होती हैं, जैसे मान लीजिए हंड्रेड पॉइंट फाइव जीरो या फिर two seven five point six इस तरह से। तो जो डेसिमल वैल्यू या रियल वैल्यू होती है उनके लिए हम किसका यूज़ करेंगे, फ्लोट का यूज़ करेंगे, ठीक है। अब उस टेबल को समझने के लिए हम किसी एक डेटा टाइप पर डिस्कस करते हैं, जिससे आपको पूरी टेबल क्लियर हो जाएगी कि साइज का मतलब क्या होता है या फिर जो क्वालिफायर होते हैं उनका मीनिंग क्या होता है और उनके बेस पर रेंज को किस तरह से डिफाइन किया जाता है, ठीक। चलिए शुरुआत करते हैं इंट से। तो देखिए, मान लीजिए हमारे पास जो डेटा टाइप है वो क्या है, इंट है। इंट आपका कितना बिट लेता है, ये लेता है सिक्सटीन बिट। सिक्सटीन बिट का मतलब क्या है, यदि हम काउंटिंग करते हैं तो कहाँ से कहाँ तक जाएगा, जीरो से लेकर फिफ्टीन तक। और यदि हम टू रेज टू फिफ्टीन करते हैं तो ये वैल्यू कितनी निकल कर आती है, ये वैल्यू निकल कर आती है आपकी बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ, ठीक है। अब जो इंट है उसका साइज के हिसाब से रेंज क्या है, ये है, है ना। लेकिन अब यहाँ पे ना तो साइंड है और अनसाइंड है, तो बाय डिफ़ॉल्ट ये क्या होता है, साइंड होता है। साइंड का मतलब ये नेगेटिव से लेके पॉजिटिव दोनों तरह की वैल्यू को स्टोर करेगा, है ना। तो ये कहाँ से कहाँ तक स्टोर करेगा, ये स्टोर करेगा, इसकी जो रेंज होगी इसकी रेंज हो जाएगी माइनस बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ से लेकर प्लस बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ तक। अब देखिए इससे हमने एक कम यहाँ पे लिखा हुआ है, क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि यहाँ पे पॉजिटिव में जीरो से शुरू होता है, ठीक है। तो ये जीरो से आएगा इसलिए यहाँ पर एक कम हो जाएगा, है ना। तो ये इसकी रेंज है इंटीजर की, ठीक है। वहीं यदि हम इसके ऊपर क्वालिफायर यूज़ करते हैं, मान लीजिए मैंने इसके ऊपर यूज़ कर लिया है शॉर्ट, ये size qualifier है, तो मैं यहाँ पे क्या यूज़ करूँगा, short int. Short int use करूँगा मीन्स जो इसका साइज़ था वो इससे हाफ हो जाएगा, तो सिक्सटीन बिट की जगह कितना हो जाएगा, एट बिट हो जाएगा। और यदि एट बिट हो जाता है तो ये हो जाएगा जीरो टू सेवन। तो मैं यहाँ पे टू रेज टू सेवन निकालता हूँ तो ये कितना निकलेगा, वन ट्वेंटी एट। इसका मतलब इसकी जो रेंज है वो हो जाएगी माइनस वन ट्वेंटी एट से लेकर प्लस वन ट्वेंटी सेवन तक, क्लियर। अब मान लीजिए यहाँ पे शॉर्ट की जगह मैं यहाँ पे अनसाइंड का यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पे यूज़ कर लिया unsigned int. तो देखिए इंट है, उसके आगे क्या है, अनसाइंड है। तो इंट है तो साइज तो यहाँ पे कोई डिफरेंस नहीं आएगा, इसका मतलब साइज कितना रहेगा, सिक्सटीन बिट ही रहेगा। और सिक्सटीन बिट है, इसका मतलब टू रेज टू फिफ्टीन करते हैं तो कितना आएगा, बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ। लेकिन अब यहाँ पे क्या है, अनसाइंड है। अनसाइंड का मतलब यहाँ पे नेगेटिव वैल्यू नहीं आएगी, सिर्फ कौन सी वैल्यू आएगी, पॉजिटिव। और जब पॉजिटिव वैल्यू आएगी तो ये जो रेंज है ये सिर्फ पॉजिटिव की तरफ ही बढ़ेगी। तो यहाँ पे बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ को अगर हम दो बार प्लस करते हैं तो हमारे पास कितना आ जाएगा, तब ये जाएगा जीरो से लेकर पैंसठ हज़ार पाँच सौ पैंतीस, ये इसकी रेंज हो जाएगी, ठीक है। अब इस पर आप अलग-अलग तरीके के क्वालिफायर यूज़ कर सकते हैं। जैसे इंट पे हमने short int यूज़ कर लिया और unsigned int यूज़ कर लिया। अब आप शॉर्ट और अनसाइंड दोनों का कॉम्बिनेशन यूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए मैंने लिखा हुआ है unsigned long int. देखिए इंट का जो बेसिक साइज है वो कितना है, 16। यदि हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं लॉन्ग तो इसका मतलब ये कितना हो जाएगा, डबल, 32 बिट हो जाएगा, है ना। 32 बिट हो जाएगा, इसका मतलब 0 से लेकर 31। तो यदि हम two raise to thirty one करते हैं तो वैल्यू कितनी निकल कर आएगी, two one four seven four eight three six four eight, ठीक है। अब यहाँ पर अनसाइंड है, अनसाइंड है इसका मतलब सिर्फ पॉजिटिव होगा, और यदि पॉजिटिव होता है तो रेंज कहाँ से होती है हमारी, रेंज क्या हो जाएगी, रेंज हो जाएगी 0 से लेकर इसका डबल, तो कहाँ तक पहुँचेगा ये, four two nine four nine six seven two nine five, ठीक है। अब और भी आपके पास क्वालिफायर है, जैसे शॉर्ट की जगह सिर्फ यदि आप long int का यूज़ करते हो, है ना, या फिर आप अनसाइंड के साथ यहाँ पे शॉर्ट का यूज़ करते हो या लॉन्ग के साथ यहाँ पे साइंड का यूज़ करते हो, तो ये अलग-अलग कॉम्बिनेशन आपके बन सकते हैं, जो कि अभी हमने पूरा टेबल में देखा है। तो उस टेबल को अब आप पूरी तरह से समझ गए होंगे। इसी तरह अलग-अलग डेटा टाइप पर भी ये सब अप्लाई होता है, है ना। टेबल को हम एक बार और देखते हैं। यहाँ पर दोस्तों कैरेक्टर और इसके साथ साथ एंड साइंड कैरेक्टर दोनों यही हैं, है ना। इसको आप थोड़ा टेबल को अपडेट कर लीजिएगा। कैरेक्टर और साइंड कैरेक्टर दोनों के लिए सेम है, और ये जो लिखा हुआ है ये अनसाइंड कैरेक्टर है, ठीक है। तो अनसाइंड कैरेक्टर का मीनिंग क्या होगा, यहाँ पर सिर्फ पॉजिटिव वैल्यू आएगी, तो यहाँ पे 0 से लेकर 255। इसी तरह जब इंट है तो इंट में आपके पास नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों हैं, लेकिन यदि आप इंट के आगे अनसाइंड लगा देते हो तो साइज़ तो वही है, लेकिन ये पूरी पॉजिटिव हो जाएगा। short int है तो साइज आपका हाफ हो जाएगा, और यहाँ पे साइन का कोई इशू नहीं है, इसलिए यहाँ पे नेगेटिव से लेकर पॉजिटिव है। यदि आप short int के आगे साइन लगा देते हो तो short int और short int के आगे साइन लगाने पर भी दोनों की वैल्यू सेम है, क्योंकि साइन का मतलब भी वही होगा कि आप नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों का यूज़ कर सकते हो। लेकिन यदि आप यहाँ पे अनसाइंड लगा देते हो तब ये सिर्फ पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह आगे के लिए भी आप देख सकते हैं। यहाँ पर टेबल में आगे कुछ डेटा आपको इस तरह दिख रहा है जिसमें ई लिखा हुआ है, तो ये एक्सपोनेंट होता है, है ना। तो ये नेगेटिव से लेकर पॉजिटिव तक है, और इसको यदि आप अभी नहीं समझ पा रहे हैं तो आगे वाले वीडियो में हम कांस्टेंट पर डिस्कस करेंगे, जिसमें हम इनको पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक। तो इस टेबल को अभी आप लिख लीजिए और आप समझ गए होंगे कि डेटा टाइप क्या होते हैं और किस तरह से उन पर size qualifier का यूज़ किया जाता है।
तो I hope कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.